हेलो फ्रेंट्स संपुर्ना इंजिनेरिंग में आपका स्वाबत है सॉलेड एज ट्रेनिंग का ये 23 वा वीडियो है 22 वे वीडियो में हमने स्टड़ी किया था ड्राप्ट कमान्ड सो फ्रेंट्स अगर से वो 22 वा वीडियो आपने देखा नहीं है तो इस वीडियो के टॉप राइट कॉर्नर में उस वीडियो का लिंक आपको दिखा देगा उस पे क्लिक करके आप वो 22 वा वीडियो देख सकते हैं या फिर उस 22 वे वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा उसके उपर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते है अब इस वीडियो में हम study करने वाले है Thin Wall Command Friends, इस Thin Wall Command के मदद से हम object इस तरह से hollow बना सकते है आप यहाँ पर देख सकते है कि यह object यहाँ से यह specified thickness का हमने hollow किया है और हमने उसी object को यहाँ से open किया है So, this Thin Wall Command is used to create open faces and to make the hollow objects with the specified wall thickness So, friends, चलिए देखते हैं कि इस Thin Wall Command के मदद से किस तरह से hollow objects एक specified thickness के और open faces किस तरह से बनाए जाते है So, let's start So, friends Thin Wall Command आपको Home tab में इस solid groups के अंदर यहाँ पर मिल जाएगा तो यह है Thin Wall Command So, friends, अब यहाँ पे इस Thin Wall Command के मदद से यह जो object है इस object को हम यहाँ से hollow करेंगे और यहाँ पे जो wall thickness होगा हो हम रखेंगे 2 mm का और उसके साथ हम इस face से इस hollow object को open करेंगे So, let's see how to use this thin wall command to make the hollow object and to open the faces So, I will select this thin wall command तो यहाँ पे मैं आप select करूंगा यह thin wall command उसके बाद यहाँ पे आपको एक arrow दिखाए देगा यह arrow आपको offset direction स्पेसिफाई करनी के लिए मदद करेगा मतलब offset direction अगर से हम internal direction में रखना चाते है मतलब इसके अंदर यह जो outlines है या फिर यह जो outer faces है इसके अंदर offset value वो act करेगा इसके उपर अगर से मैं click करता हूँ तो offset value वो जो पहले वाले out lines थे उसके बाहर के direction में वो act करेगा अब मैं अंदर की direction में ही यहाँ पे रखता हूँ और हम यहाँ पे wall thickness specify करने वाले थे 2 mm की यहाँ पे predefined value आपको दिखाई दे रही है वो है 1 mm हम यहाँ पे इसको change करके यहाँ पे रखेंगे 2 mm तो यहाँ पे मैंने 2 type किया है और उसके बाद मैं हमें यहाँ पे जो face जहां से हम इसको open करने वाले हैं hollow करने वाले हैं वो face को पहले select करना होगा तो यहाँ पे हम इस face से इसको hollow बनाने वाले हैं यहाँ पे wall thickness मैंने specify किया है अब इस face को मैं select करूँगा तो जैसे मैं इस face के उपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे यह 2mm wall thickness का hollow object बन जाएगा अब उसके बाद हमें जहां से इसको open करना है उस face को select करना होगा तो हम यहां से इसको open करने वाले हैं तो इस face को मैं इसके उपर क्लिक करूँगा जैसे मैं इसके उपर क्लिक करता हूं तो यहां से यह open हो जाएगा यहां पे भी wall thickness रहेगा 2 mm यहां पे आप change कर सकते हैं जो भी आपका specified value है समझो यहां पे मेरा wall thickness मुझे रखना है 3 mm so I can modify that value then simply right click आपका जो mouse का right click button है उसके उपर क्लिक कीजिए या फिर आपका जो keypad का या फिर keyboard का जो enter बटन है उसके उपर प्लिक कीजिए तो यह जो भी specified value है यह accept हो जाएगे so friends आप यहां पे देख सकते हैं कि इस तरह यह thin wall command की मदद से हमने यहां पे इस object को यहां से hollow किया है यह wall thickness हमने provide की है 2 mm की और यहां से इसको open किया है और यहां पे wall thickness हमने provide की है 3 mm की so friends इस तरह से इस video में हमने thin wall command study किया जिसकी मदद से हम hollow surfaces create कर सकते है so friends if you like this video please click on like button don't forget to share this video with your friends and for getting more videos on the solid edge please subscribe our channel and click on bell icon click on bell icon thank you